Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम चार जून तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आज आपको जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे daily current affairs P D F, weekly P D F और मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो आप इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को ज़रूर पढ़ें। कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। अंडमान और निकोबार कमान के कमांडर इन चीफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Lieutenant General Ajay Singh has been appointed as the Commander in Chief of the Andaman and Nicobar Command. और फ्रेंड्स, ये सिक्सटीन्थ कमांडर इन चीफ बने हैं। और ये आप याद रखिएगा कि जो अंडमान एंड निकोबार कमांड है ये पोर्ट ब्लेयर में है और ये जो है इकलौती ट्राई सर्विस थिएटर कमांड है इंडिया की, या फिर आर्म्ड फोर्सेस की आप कह सकते हैं। आर्म्ड फोर्सेस में आती हैं Indian Army, Indian Navy, Indian Air Force, coastal जो सिक्योरिटी है, ये सभी आर्म्ड फोर्सेस में आती हैं। तो ये इकलौती ट्राई सर्विस थिएटर कमांड है इंडिया की। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि Indian Army, Indian Air Force और इंडियन नेवी ये जॉइंटली यहाँ पर ऑपरेट करते हैं। तो इस तरह की और कहीं पर भी इस तरह का सेटअप नहीं बनाया गया है पूरे भारत में, केवल ये पोर्ट ब्लेयर में है, ठीक है, अंडमान निकोबार में है। तो जॉइंटली ऑपरेशन करते हैं, अलग अलग ट्रेनिंग होती है। तो इसीलिए जो ये तीनों हैं, जो आर्म फोर्सेस हैं, जो इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स, तो इनके कमांडर इन चीफ बनाए गए हैं लेफ्टिनेंट जनरल अजय सिंह। तो I hope आप समझ गए होंगे क्या मतलब है only tri service theatre command का। और अभी हमने क्या पढ़ा था कि जो मनोज पांडे हैं इनको ईस्टर्न कमांड इंडियन आर्मी का जो है इनको चार्ज दिया गया है। और जो वाइस एडमिरल रवनीत सिंह हैं इनको deputy chief of naval staff बनाया गया है इंडियन नेवी में। और वाइस एडमिरल संदीप नैथानी इनको chief of material of Indian Navy बनाया गया है। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक कोविड नाइन्टीन उपचार के लिए कितनी राशि तक के व्यक्तिगत ऋण दे रहे हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So public sector public sector banks are offering personal loans of up to rupees five lakh for the COVID nineteen treatment. देखिए, कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट के लिए या फिर किसी के फैमिली मेम्बर्स को जो है ट्रीटमेंट चाहिए तो उसके लिए जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं ये पर्सनल लोन्स दे रहे हैं। मैक्सिमम अमाउंट रहेगी इसमें पाँच लाख रुपए तक की और इसमें इंटरेस्ट रेट ये चार्ज करेंगे एट पॉइंट फाइव परसेंट का और मिनिमम लोन अमाउंट रहेगी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की।
आपको बता दें जनरली जो है चौदह से अठारह परसेंट का जो है इंटरेस्ट चार्ज करते हैं बैंक, लेकिन यहाँ पर आठ पॉइंट पाँच परसेंट का चार्ज करेंगे। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति लोन चाहता है, जैसे हॉस्पिटल्स के लिए कोई ऑर्गेनाइजेशन लोन चाहती है या नर्सिंग होम्स को सेटअप करने के लिए चाहती है या फिर ऑक्सीजन प्लांट लगाने के लिए चाहती है, तो उसके लिए जो दो करोड़ रुपए तक के लोन दिए जाएंगे तो उस पर सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का ही इंटरेस्ट चार्ज कर सकता है बैंक। इस तरह की कैप यहाँ पर लगा दी है, तो ये आप याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और ये तो आप जानते ही होंगे कि भारत में बारह पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं फिलहाल। भारतीय नौसेना के कार्मिक प्रमुख के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option D. So Dinesh K Tripathi has assumed charge as chief of personnel of Indian Navy. और आपको बता दें ये अति विशिष्ट सेवा मेडल और नौ सेवा नौसेना मेडल इन सबको भी जो है प्राप्त कर चुके हैं। युद्धपोत उत्पादन और अधिग्रहण नियंत्रक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर होगा option D. So Kiran Deshmukh has assumed charge as the controller warship production and acquisition. देखिए ये सभी नियुक्तियां जो हैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि पी आई बी में जो है ये सभी नियुक्तियां दी गई हैं, तो इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में कब क्या पूछ लिया जाए हम नहीं जानते, तो इसलिए हमें ये सभी पढ़नी है, अच्छे से याद रखनी है। तो किरण देशमुख को बनाया गया है controller warship production and acquisition, इसका चार्ज इनको दिया गया है। अनिरुद्ध जगन्नाथ, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री तथा राष्ट्रपति रह चुके थे? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option C. So Anerood Jugnauth who passed away recently was the former prime minister and president of Mauritius. तो देखिए जो ये हैं ये मॉरिशस के लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं। अट्ठारह साल जो है ये प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। इनको मॉडर्न मॉरिशस का आर्किटेक्ट भी कहा जाता है और साल दो हज़ार बीस में पद्म विभूषण के लिए इनको भारत द्वारा चुना गया था। मॉरिशस की अगर हम बात करें तो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर फिलहाल जो हैं ये हैं प्रविंद जगन्नाथ और प्रेसिडेंट हैं पृथ्वीराज सिंह रूपन रूपुन और कैपिटल है पोर्ट लुइस और करेंसी है यहाँ की मॉरिशियन रूपी। वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So Vivek Ram Chaudhari has been appointed as the vice chief of air staff. और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो बल्लभ राधा कृष्ण है इनको जो वेस्टर्न कमांड है जो एयरफोर्स की वो दिल्ली में है, इसके चीफ बनाया गया है। और air marshal R J Duckworth इनको सेंट्रल एयर कमांड जो कि प्रयागराज उत्तर प्रदेश में है इसकी जो है कमान इनको सौंपी गई है।
इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option C. So Vikramjit Sen has been appointed as the chairman of the Indian Broadcasting Foundation. देखिए, इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन, पहले तो आप ये याद रखिएगा कि हमने इसको पहले भी पढ़ा है अपने सेशन में कि इसका नाम अब बदला जाएगा और इसका अब नाम रहेगा Indian Broadcasting and Digital Foundation I B D F. तो इस तरह का नाम अब ये अपना बनाएगी। तो इसकी एक जो है digital media content regulatory council, ये भी इसने सेटअप की है। किसके तहत? हाल ही में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो अपने digital ethics rule twenty twenty one को जो लागू किया है, तो उसके तहत ये digital media content regulatory council इसने बनाई है। तो इसके चीफ बनाए गए हैं ये विक्रमजीत सेन, और इसके अलावा जो है और भी छः लोग इसमें काउंसिल में जोड़े गए हैं। तो ये आप याद रखिएगा। एक तो ये कि digital media content regulatory council ये किसके द्वारा बनाई गई है? इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन के द्वारा। इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन का नया नाम होगा Indian Broadcasting and Digital Foundation और इसके चेयरमैन रहेंगे विक्रमजीत सेन। भारत ने किस वर्ष तक पेट्रोल में बीस प्रतिशत एथेनॉल मिश्रण का लक्ष्य रखा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So India targets twenty percent ethanol blending in petrol by twenty twenty three. तो दो हज़ार तेईस तक भारत ने टारगेट रखा है कि जो मान लीजिए कि अस्सी यूनिट अगर पेट्रोल है तो बीस यूनिट उसमें एथेनॉल रहेगा आउट ऑफ हंड्रेड यूनिट। तो इसका मकसद यही है कि जो भारत ऑयल का जो आयात करता है उस पर डिपेंडेंसी कम हो सके भारत की। तो ये इसका मेन रीजन है। आपको बता दें कि दो हज़ार बीस में भारत ने टारगेट रखा था कि ten percent ethanol blending in petrol ये हम अचीव करेंगे दो हज़ार बाईस तक और बीस परसेंट ब्लेंडिंग हम अचीव करेंगे दो हज़ार तीस तक। लेकिन दो हज़ार तीस के बाद भारत ने इसको एडवांस कर दिया था। यहाँ पर एडवांस का मतलब है कि आपने और जल्दी आप उस टारगेट को पाना चाहते हैं। एडवांस का मतलब ये नहीं है कि दो हज़ार तीस के आगे आप जाना चाहते हैं, दो हज़ार पैंतीस में जाना चाहते हैं, नहीं। एडवांस का मतलब है कि आप उस टारगेट को और जल्दी अचीव करना चाहते हैं। इसका मतलब दो हज़ार पच्चीस कर दिया था और अब भारत ने और एडवांस कर दिया है। तो अब भारत चाहता है कि दो हज़ार तेईस तक अचीव कर लें हम ये टारगेट। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, पहले दो हज़ार तीस था, फिर दो हज़ार पच्चीस किया, अब भारत ने दो हज़ार तेईस कर लिया है। ए ए आई की एफ टी ओ नीति के तहत भारत को कितनी नई फ्लाइंग ट्रेनिंग अकेडमीज मिलेंगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So eight new flying training academies will India get under the F T O policy of the A A I. जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, जो ए ए आई है यानी एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, तो इसकी जो फ्लाइंग ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन पॉलिसी है इसके तहत भारत में एट नई फ्लाइंग ट्रेनिंग अकेडमीज सेटअप की जाएंगी। नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है। कहाँ कहाँ सेट सेटअप की जाएंगी? बेलगावी, जलगांव, कालबुर्गी, खजुराहो और लीलाबड़ी में। तो कहीं पर दो भी सेटअप हो सकती हैं, कहीं पर एक सेटअप की जाएगी। इस तरह से आठ नई फ्लाइंग ट्रेनिंग एकेडमीज़ जो है सेटअप की जाएंगी। तो किस लिए सेटअप की जाएंगी, जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि ट्रेनिंग दी जा सके किस तरह से जो है एयरक्राफ्ट को फ्लाई करना है। तो अब तक जो है ज़्यादातर जो ट्रेनिंग होती है उसके लिए बाहर ही जाना पड़ता है, जो भारत के जो ट्रेनर हैं, तो वो डिपेंडेंसी कम हो सके इसलिए अब eight new flying training academies यहाँ पर बनाई जाएंगी। लिखा भी है यहाँ पर, the setup of these eight F T Os is aimed at making India a global flying training hub and to prevent the exodus of Indian cadets to foreign F T Os. किस मंत्रालय ने बागवानी क्लस्टर विकास कार्यक्रम शुरू किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर होगा option C. So Ministry of Agriculture and Farmers Welfare launched the horticulture cluster development programme. तो Union Minister of Agriculture and Farmers Welfare हैं नरेंद्र सिंह तोमर, तो इन्होंने इन्होंने ही ये हॉर्टिकल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी सी डी पी को लॉन्च किया है। तो देखिए पायलट फेस में यानी पायलट बेसिस पर इसको अभी लॉन्च किया गया है। टोटल टारगेट है तिरेपन क्लस्टर्स बनाना, लेकिन अभी केवल बारह हॉर्टिकल्चर क्लस्टर्स इनको जो है फिलहाल इम्प्लीमेंट किया जाएगा। पायलट फेस, पायलट फेस का मतलब होता है जब भी आप किसी चीज़ को लागू करना चाहते हैं, ठीक है, आप पैन इंडिया लॉन्च करना चाहते हैं, पूरे भारत में लॉन्च करना चाहते हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं करते हैं, आप उसको पायलट बेसिस पर लॉन्च करते हैं। इसका मतलब क्या है, आप पहले दो तीन स्टेट में उसको लॉन्च कर देते हैं। उससे क्या होता है, आपको एक फीडबैक मिलता है कि इसमें क्या सुधार की ज़रूरत है। फिर जब आप एक बार उसमें सुधार कर लें, जब आप देखें कि हाँ ये सही से इसका काम चल रहा है, उसके बाद आप उसको फिर पूरे भारत में जो है उसको लॉन्च करते हैं। तो जो आपने पहले उसको छोटे लेवल पर लॉन्च किया है उसको बोलते हैं पायलट बेसिस पर या पायलट फेस पर, ये आप याद रखिएगा। तो टोटल तिरेपन क्लस्टर्स बनेंगे और जो है बारह क्लस्टर्स फिलहाल इंप्लीमेंट किए जा रहे हैं। क्लस्टर्स का मतलब होता है यूनिट्स, जहाँ पर जहाँ पर जो है पूरा काम एक साथ हो सके। मान लीजिए देखिए प्रोडक्शन से पहले का कुछ काम होता है, फिर जब प्रोडक्शन हो जाता है तब कुछ काम होता है, उसके बाद फिर जो पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट होता है वो कुछ काम होता है, फिर जो आपने प्रोडक्ट बनाया उसको एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए भी पूरी प्रोसेसिंग चाहिए होती है, फिर उसकी मार्केटिंग की भी ज़रूरत होती है, फिर उसकी ब्रांडिंग की ज़रूरत होती है, किस तरह से उसको एक्सपोर्ट किया जाए इसकी ज़रूरत होती है। तो ये सभी काम जो है क्लस्टर्स में एक ही जगह पर आपको मिल जाएगी ये सभी सभी सुविधा, तो उसको बोलते हैं क्लस्टर, जहाँ पर इस तरह की सभी सुविधाएं एक ही जगह पर आपको मिल जाएं, इसको बोलते हैं क्लस्टर। और इस प्रोग्राम को कौन लॉन्च करेगा, किसके द्वारा ऑपरेट किया जाएगा, नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड के द्वारा।
भारत और एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में सड़क उन्नयन परियोजना का समर्थन करने के लिए दो पॉइंट पाँच मिलियन यू एस डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So India and Asian Development Bank has signed a two point five million U S dollar project to support preparation of road upgradation project in Sikkim. तो सिक्किम में इसको लॉन्च करेंगे तो इसका मकसद क्या रहेगा, जो भी यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट रोड्स हैं उनको अपग्रेड करना, उनकी स्थिति में सुधार लाना। सिक्किम की बात करें तो कैपिटल है गैंगटोक, चीफ मिनिस्टर हैं यहाँ के प्रेम सिंह तमांग, गवर्नर हैं गंगा प्रसाद। और अगर हम एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स मनीला या आप कह सकते हैं मंदलुयोंग फिलीपींस में है और इसके प्रेसिडेंट हैं मासात्सुगु असाकावा। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किस राज्य में Indus best mega food park का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C. So Union Minister for Food Processing Industries Narendra Singh Tomar inaugurated the Indus Best Mega Food Park in Chhattisgarh. और किसके साथ लॉन्च किया है? चीफ मिनिस्टर हैं जो छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल, तो इनके साथ मिलकर इन्होंने इसको लॉन्च किया है। याद रखिएगा Indus Best Mega Food Park. Friends, mega food park का नाम आपने सुना होगा, इसका मतलब क्या है? जैसे कि मैंने आपको अभी पहले बताया, मेगा फूड पार्क का मतलब है, देखिए इस एक एग्जांपल से समझते हैं। चिप्स बनाने के लिए आलू की ज़रूरत पड़ती है। अब मान लीजिए एक किसान है, उसने आलू जो है, आलू का उसने प्रोडक्शन किया, उगाए आलू, ठीक है, उसकी उसको खपत मिली। उसके बाद क्या हुआ, वो आलू उसने बेच दिया, मंडी में बेच दिया या फिर जहाँ पर भी बेच दिया। उसके बाद फिर वो आलू जो है फर्दर आगे प्रोसेस हुआ और उसके बाद फिर कंपनीज़ ने उसको ख़रीदा, जो जो भी इसको ख़रीदती हैं, जो भी चिप्स बनाती हैं, फिर उनको कंपनीज़ ने ख़रीदा। उसके बाद उन्होंने चिप्स का प्रोडक्शन किया, फिर उसके बाद मार्केट में उसको उतारा गया। अब ये जो मेगा फूड पार्क है, ये सारी सुविधाएं आपको एक ही जगह पर मिल जाएंगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अलग अलग क्लस्टर बनाए गए हैं, जो कि मैंने आपको अभी बताया। क्लस्टर का मतलब क्या है, अलग अलग यूनिट बनाई जाती हैं, ठीक है, हर एक काम के लिए। तो एक मेगा फूड पार्क होगा और उसके अंदर कई सारे क्लस्टर होंगे। तो इसका मतलब क्या है, अब किसान जो है, मान लीजिए ये छत्तीसगढ़ में जिस जगह पर भी बनाया गया है तो वो एक जगह बता दी गई है। अब जो भी किसान हैं आसपास के ज़िलों के या फिर जो भी हैं, वो किसान आएंगे अपने जो भी उनका मान लीजिए आलू का उत्पादन करते हैं, आलू डायरेक्ट वहीं पर लेकर आएंगे, वहीं पर उनको बेच देंगे, वहीं पर उनको पैसा उनका मिल जाएगा। साथ ही अब वो आलू चला गया उस मेगा फूड पार्क में, अब वहाँ पर जो भी उसकी सफाई वगैरह जो भी होती है सब वहीं पर होगी। उसके बाद उसका प्रोसेसिंग भी वहीं होगा, जो भी प्रोडक्शन उसका बनना है, मान लीजिए चिप्स बनना है, चिप्स वहीं पर बनेंगे, आलू से और कोई उत्पाद बनना है तो वो वहीं बनेगा, उस पर जो लेबल आता है वो वहीं पर डलेगा, उसकी पैकिंग वहीं पर, उसकी ब्रांडिंग वहीं पर होगी, और जो भी जो कोड वगैरह डालते हैं, ठीक है, वो सब वहीं पर डलेगा। उसके बाद उसको अगर कंट्री में भेजना है तो कंट्री में भेज दिया जाएगा और अगर उसको एक्सपोर्ट करना है तो एक्सपोर्ट कर दिया जाएगा। तो ये मैंने आपको केवल एक एग्जाम्पल बताया कि किस तरह से काम करते हैं मेगा फूड पार्क। इसी तरह से जो भी प्रोडक्ट होगा तो उसकी पूरी प्रोसेसिंग जो है वो इन मेगा फूड पार्क में चलती है। और आपको बता दें कि जो ये मेगा फूड पार्क जो भारत में बन रहे हैं इसके लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो पचास करोड़ रुपए देती है पर मेगा फूड पार्क के लिए। ये आपको ज़रूर जानना चाहिए, इसको याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ की बात करें तो सी एम मैंने आपको बता दिए भूपेश बघेल है, गवर्नर है यहाँ की अनुसुईया उइके, कैपिटल है रायपुर। भारतीय सेना ने किस दिन सैन्य शिक्षा कोर की स्थापना की सौवीं वर्षगांठ मनाई? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option A. So Indian Army celebrated the hundredth anniversary of the raising of Army Educational Corps on June first twenty twenty one. तो हंड्रेड एनिवर्सरी मनाई है। देखिए ये आप याद रखिएगा कि एक तो जो आपका ये आर्मी एजुकेशनल कॉर्प्स है ये जो है इसलिए बनाया गया था, इसका पर्पस ये था क्योंकि पहले के टाइम में उन्नीस सौ इक्कीस की हम बात कर रहे हैं तो उन्नीस सौ इक्कीस में जो है उस वक्त जो सोल्जर का रिक्रूटमेंट होता था वो कुछ आ, मतलब इतना सुदृढ़ प्रोसेस नहीं था कि मतलब आ, कि एजुकेशन, उनका एजुकेशनल बैकग्राउंड काफ़ी अच्छा है तो इस तरह से नहीं होता था, पढ़े लिखे लोग कम थे, तो इसलिए उनमें डिसिप्लिन की कमी थी, एथिक्स और मोरल वैल्यूज जो हैं उसकी कमी थी। तो इसी वजह से इस आर्मी एजुकेशनल कॉर्प्स इसका निर्माण किया गया था। तो इसका हेडक्वार्टर जो है, जो इंडियन आर्मी का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली यहीं पर ही है। और यहाँ पर जो भी हमारे आर्मी से रिलेटेड जो भी मान लीजिए सोल्जर हैं या फिर आर्मी मैन हैं, इन सभी को जो है शिक्षा दी जाती है अलग अलग डिसिप्लिन्स की, ठीक है, एथिक्स की, किस तरह से आपको कहाँ पर कैसे आपको पेश आना है, तो इस तरह की शिक्षा यहाँ पर दी जाती है आर्मी एजुकेशनल कॉर्प्स में। निम्नलिखित में से किसने पहली एशिया प्रशांत साइबर सुरक्षा परिषद शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So Microsoft has launched the first ever Asia Pacific cyber security council. तो नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें जो है अलग अलग जो भी पार्टनर्स हैं या फिर जो भी कंट्रीज़ हैं, ठीक है, तो उनकी जो है एक पार्टनरशिप टाइप की है कि साइबर सिक्योरिटीज़ से लड़ने के लिए या फिर किस तरह से इसको प्रिवेंट किया जा सके, अलग अलग पॉलिसीज़ बनाने के लिए इसका स्थापना की गई है। First Asia Pacific public sector cyber security executive council. Microsoft की बात करें तो फाउंडर्स हैं Bill Gates and Paul Allen, chairman है जॉन डब्ल्यू थॉम्पसन, सी ई ओ हैं सत्य नडेला और हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन यू एस ए में। International day of innocent children victims of aggression किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So international day of innocent children victims of aggression is celebrated on June fourth.
तो जो भी अलग अलग कंट्रीज़ में, जो मिडिल ईस्ट की मान लीजिए कंट्रीज़ हैं, यहाँ पर युद्ध चलते रहते हैं, तो शिकार कौन बनते हैं? बच्चे बनते हैं। जैसे अभी इसराइल और हमास के बीच जो भी संघर्ष हुआ तो वहाँ पर भी कई बच्चों की जो है मौत हो गई। तो इस तरह से ये डे मनाया जाता है, International Day of Innocent Children Victims of Aggression. कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी I S A में वन मिलियन यूरो का प्रत्यक्ष योगदान देगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So France will make a direct contribution of one million euros to the International Solar Alliance. अच्छा, यहाँ पर आप ये याद रखिएगा कि ये जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है तो इसका एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है स्टार सी यानी solar technology application research centre. तो मान लीजिए अगर इस तरह से क्वेश्चन आ जाए कि स्टार सी ये किससे जुड़ा हुआ है, I S से आ गया आपके पास ऑप्शन में, जी ट्वेंटी आ गया, जी सेवन आ गया या फिर ब्रिक्स आ गया, तो यहाँ पर कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए याद रखिएगा स्टार सी ये है आपका I S A से रिलेटेड है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस से रिलेटेड। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की अगर हम बात करें तो इसको जो है ये आपका जो ट्वेंटी फर्स्ट सेशन हुआ था United Nations Climate Change Conference of the Parties यानी C O P twenty one जो हुआ था पेरिस में तो दो हज़ार पंद्रह में, तो फ्रेंड्स इसमें नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री और फ्रांस के जब उस वक्त जो प्रेसिडेंट थे फ्रैंकोइस हॉलैंड, तो इन दोनों ने इसको लॉन्च किया था इंटरनेशनल सोलर अलायंस को। इसका हेडक्वार्टर्स गुरुग्राम में है और ये जो है शुरुआती में जो है किन कंट्रीज़ के लिए थी, जो भी कंट्रीज ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के जो है आ, <clears throat> मतलब या तो इनके बीच में हो कम्प्लीटली या फिर पार्टली इनके बीच में हो, तो इस तरह की कंट्रीज़ के लिए लॉन्च किया गया था। हालांकि अब इसकी मेंबरशिप जो है सभी कंट्रीज़ के लिए खोल दी गई है। तो इसका मतलब वही है कि जो सोलर ऊर्जा से रिलेटेड जो प्रोजेक्ट हैं उसमें कंट्रीब्यूशन दिखाना, फंडिंग उसमें जुटाना, ये इसका मकसद है। और हाल ही में हमने पढ़ा था दो हज़ार बीस में कि India and France re elected as the president and co president of the International Solar Alliance at the third assembly of the I S A. तो दो साल के लिए भारत को प्रेसिडेंट इसका बनाया गया है और फ्रांस को जो है को प्रेसिडेंट इसका बनाया गया है, ये आप याद रखिएगा। भारत में विभिन्न उद्योगों पर कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभाव का अध्ययन करने के लिए किस आई I am ने जी I Z के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A. So Indian Institute of Management Indore has partnered with the G I Z to study the impact of the COVID nineteen pandemic on different industries in India.
तो देखिए Indian Institute of Management in Indore, तो इन्होंने एक जर्मन बॉडी है जी I Z, नाम तो थोड़ा अजीब सा है, जर्मन में लिखा हुआ है, तो ये आप याद रखिएगा जी I Z. तो इसके साथ मिलकर इन्होंने एक पार्टनरशिप की है जिसके तहत ये भारत में जो भी पेंडेमिक के कारण जो इंडस्ट्रीज़ हैं और एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है, इंडस्ट्रियल प्रैक्टिसेस हैं, इन पर क्या प्रभाव पड़ा है इसको स्टडी करेंगे। इजराइल के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option A. So Isaac Herzog has been elected as the new president of Israel. तो ये इलेवेंथ प्रेसिडेंट होंगे और किस पार्टी के हैं? लेबर पार्टी के हैं, ये याद रखिएगा। और इजराइल की पार्लियामेंट का नाम क्या है? नेसेट। और ये रियोवेन रिवलिन इनको रिप्लेस करेंगे। इजराइल की अगर बात करें तो प्राइम मिनिस्टर है बेंजामिन नेतन्याहू, करेंसी है न्यू शेकेल। इजरायली लॉ के हिसाब से इनकी कैपिटल जेरूसलम है, लेकिन <clears throat> कई कंट्रीज़ नहीं मानती हैं। हालांकि एम्बेसी, किसी भी कंट्री की एम्बेसी जेरूसलम में नहीं है। आमतौर पर जेरूस आमतौर पर जो भी विदेश जो भी विदेशी एम्बेसी होती है, ठीक है, तो वो किसी भी कंट्री की कैपिटल में होती है। जैसे भारत में न्यू दिल्ली में है, जितने भी फॉरेन कंट्रीज़ हैं उनकी एम्बेसी जो है न्यू दिल्ली में है। तो ये एक रिकॉग्नाइज करती है कि आपकी कैपिटल है ये। लेकिन जेरूसलम में जो है अमेरिका ने जब डोनाल्ड ट्रंप थे तो डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पर उन्होंने कहा था कि हम जेरूसलम में अपनी एम्बेसी को शिफ्ट कर रहे हैं। तो भारत ने वहाँ पर कहा था कि ये हमारा जो है मत नहीं है और भारत की एम्बेसी जो है तेल अवीव, ये यहाँ पर जो सिटी है यहाँ पर लोकेटेड है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि भारत तेल अवीव को कैपिटल इसकी मानता है। हाल ही में छत्तीसगढ़ में पाई गई झिंगूर की नई प्रजाति का नाम बताइए। ऑप्शंस आपके सामने है, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। सो जयंती नाम रखा गया इसका और छत्तीसगढ़ में ये पाई गई है। तो जूलॉजिस्ट के द्वारा कुर्रा केव्स छत्तीसगढ़ में है, तो यहाँ पर इसकी नई स्पीसीज पाई गई है झिंगूर की, इसका नाम है जयंती। किसके नाम पर रखा गया है? जो ये प्रोफेसर हैं जयंत विश्वास, इनके नाम पर रखा गया है। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Red tourism is related to which country? Answer is China. तो रेड टूरिज्म का मतलब है कि जो चाइना में जो भी हिस्टोरिकल कल्चरल सिग्निफिकेंस वाली जो इमारतें हैं या इस तरह के जो लैंडमार्क है, इस तरह की साइट्स हैं, उनको विजिट करना, ठीक है, देशवासियों द्वारा उनको विजिट करना जो कि हिस्टोरिकल रूप से काफ़ी महत्वपूर्ण हो, इस तरह की जो भी लोकेशन है उनको। In which year Russia annexed Ukraine's Crimean Peninsula? Answer is twenty fourteen, दो हज़ार चौदह में। Mumbai based which e pharmacy startup has acquired MedLife? Answer is PharmEasy. Which country has recently reported the first human case of H ten N three flu? China.
National Environmental Engineering Research Institute is located in which city? Nagpur. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने पांचों क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही दिए हैं। अब देख लेते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लगता है, हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है, तो वीडियो को एक लाइक जरूर किया कीजिए। Vilnius is the capital of which country? Kishtwar National Park is located in which state और U T? Goa celebrates its statehood day on which date? Telangana celebrates its statehood day on which date? Where is the Central Institute of Indian Languages C I I L located? ये फिफ्थ क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है फ्रेंड्स, इसलिए इसका आंसर आप जरूर दीजिएगा। Central Institute of Indian Languages काफ़ी फेमस है, ठीक है। और कोशिश की जाएगी कि पांचों के पांचों के आंसर आप दें। अगर आपको एक का आंसर आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। और साथ में आप सभी current affairs funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.